हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर 25 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है use of has have had. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। Has, have, had are helping verbs और auxiliary verbs. Has, have, had जो हैं ये हेल्पिंग वर्ब्स हैं जिन्हें हम ऑक्सिलरी वर्ब भी कहते हैं। We use them to show, हम उनका यूज़ क्या दिखाने के लिए करते हैं, that something belongs to someone और समथिंग, कि जो कुछ है वो किसी से बिलोंग करता है। अब यहाँ पर बच्चों क्वेश्चन है, draw the box given below in your notebook. बच्चों नीचे जो बॉक्स दिया गया है इसे आप अपनी नोटबुक में ड्रॉ करेंगे and learn the rules of using has, have, had, और हैज़ हैव हैड का यूज़ करने के रूल्स को लर्न करेंगे, याद करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब है, कौन सी है, हैज़। तो बच्चों हैज़ का यूज हम किस टाइम में करते हैं, प्रेजेंट टाइम में, टुडे और नाउ, जैसे कि आज के बारे में जहाँ बात की जाती है या अभी बिल्कुल इसी समय के बारे में, तो उस समय हम हैज़ का यूज़ करते हैं। तो हम किसके साथ हैज़ का यूज़ करते हैं, we use use with singular nouns, जैसे कि सिंगुलर नाउन होती हैं, किसी का भी नाम हो सकता है, जैसे किसी गर्ल का नाम हो सकता है, it may be book, child, any person etcetera. Singular pronoun और सिंगुलर प्रोनाउन के साथ होता है, तो कौन कौन से हैं, जैसे कि ही, she, it. Next है हैव। हैव का यूज हम किस समय में करते हैं, प्रेजेंट टाइम में ही करते हैं, टुडे और नाउ। किसके साथ किया जाता है, सिंगुलर प्रोनाउंस, जैसे कि आई और यू के साथ करते हैं, I have, you have. Plural pronoun कौन कौन से हैं, we, they, we have, they have, तो इनके साथ करते हैं। एंड प्लूरल नाउन्स, और जो प्लूरल नाउन्स होती हैं जैसे कि गीता एंड बबीता, ये बोथ हैं, it means more than one, यहाँ पर ये सिंगुलर नहीं है, प्लूरल हैं। बुक्स, यहाँ पर जो बुक्स हैं मोर देन वन, एक से ज़्यादा हैं, प्लूरल हैं। चिल्ड्रन, बच्चे बहुत सारे हैं, तो इन सभी के साथ हम किसका यूज़ करते हैं, हैव का करते हैं। अब बच्चों नेक्स्ट है हैड। हैड का यूज़ हम किस समय के लिए करते हैं, पास्ट टाइम, it means जो टाइम हमारा बीत चुका है उस समय के लिए हम हैड का यूज़ करते हैं। जैसे कि येस्टरडे, कल के बारे में अगर बात की जा रही है, और बिफोर या फिर इससे पहले के बारे में, तो हम हैड का यूज़ करते हैं। इसका यूज़ किसके साथ करते हैं, सिंगुलर प्रोनाउंस के साथ। तो बच्चों सिंगुलर प्रोनाउंस कौन कौन से हैं, he, she, it, I, you, तो इन सभी के साथ हम किसका यूज़ करते हैं, हैड का करते हैं। और सिंगुलर नाउन्स कौन कौन से हैं, जैसे कि book, Sachin, toy etcetera. It means किसी का भी नाम हो सकता है, कोई भी सिंगुलर थिंग हो सकती है। तो बच्चों इन सभी के साथ हैड का यूज़ करते हैं। और किसके साथ करते हैं, प्लूरल नाउन्स के साथ, जैसे कि Rohan and Sachin, books more than one है, it means एक से ज़्यादा बुक्स हैं एटसेट्रा। और प्लूरल प्रोनाउंस जैसे कि वी, दे, हम, दे मीन्स होता है वे, तो इन सभी के साथ हम हैड का यूज़ करते हैं।
अब बच्चों क्वेश्चन है fill in the blanks with the correct auxiliary verb. बच्चों यहाँ पर हैज और हैव का यूज करके हमें ब्लैंक्स को फिल करना है। तो यहाँ पर बच्चों फर्स्ट है एन इंसेक्ट सिक्स लेग, एक इंसेक्ट जो होता है उसके छह टांगे होती हैं। तो बच्चों हम यहाँ क्या लिखेंगे, हैज लिखेंगे। An insect has six leg. I a younger sister, तो बच्चों यहाँ आई के साथ किसका यूज करेंगे, हैव के। I have a younger sister, मेरे एक छोटी बहन है। नेक्स्ट है आ स्क्वायर फोर साइड्स, एक स्क्वायर में चार साइड्स होती हैं। तो बच्चों स्क्वायर के लिए हम किसका यूज करेंगे, has. A square has four sides. Next है zebras black and white stripes. Zebras जो होते हैं चित्तीदार घोड़े, तो बच्चों उन पर कैसे होते हैं, ब्लैक और वाइट स्ट्रिप्स होती हैं। तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे have, zebras है black and white strips. Next है वी आर टेस्ट टुमारो, हमारा कल क्या है, टेस्ट होगा। तो बच्चों यहाँ पर क्या लिखेंगे, वी के साथ है, we have a test tomorrow, हमारा कल एक टेस्ट है। नेक्स्ट है do you a pen, क्या तुम्हारे पास एक पेन है। तो बच्चों यू के साथ किसका यूज करेंगे, हैव का, do you have a pen. अब बच्चों क्वेश्चन नंबर टू है use the correct option to fill in the blanks given below. नीचे दिए गए ब्लैंक्स को फिल करने के लिए यहाँ पर बच्चों सही ऑप्शन का यूज करना है। द पैरट रेड बीक, तो बच्चों यहाँ पर हैज have had किसका यूज करेंगे, तो बच्चों पैरट के लिए हम यूज करेंगे हैज का। The parrot has a red beak, तोते के एक लाल चोंच होती है। नेक्स्ट है द फ्रूट सेलर, यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं कौन है, ये फ्रूट सेलर है, फल बेचने वाला। मेनी फ्रूट्स, तो बच्चों किसका यूज करेंगे, हैज हैव और हैड। तो बच्चों यहाँ पर यूज करेंगे हम हैज का। The fruit seller has many fruits, fruit seller के पास बहुत सारे फल होते हैं। Last night they a party, last night यहाँ पर बच्चों इसके साथ क्या यूज करेंगे, had. Last night they had a party, it means हम यहाँ पास्ट के बारे में बात कर रहे हैं तो हैड का यूज करेंगे। लास्ट नाइट उन्होंने एक पार्टी की थी। नेक्स्ट है आई आर रेड अम्ब्रेला, तो बच्चों आई के साथ हम यूज करेंगे हैव का। I have a red umbrella, मेरे पास एक रेड लाल रंग का अम्ब्रेला है। मोना फीवर यस्टरडे, तो बच्चों यहाँ पर कल के बारे में बात हो रही है जो कि गुजर चुका है। मोना को कल बुखार था, तो बच्चों यहाँ पर मोना के लिए किसका यूज करेंगे, हैड का। Mona had fever yesterday. अब बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री है join the words to make meaningful sentences. बच्चों यहाँ पर वर्ड्स को ज्वाइन करके मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है and write them in your notebook, और उन्हें अपनी नोटबुक पे लिखना है। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर है आई वी यू दे, तो बच्चों I have a story book, मेरे पास एक स्टोरी बुक है। नेक्स्ट है we have a story book, हमारे पास एक स्टोरी बुक है। You have a story book, तुम्हारे पास एक स्टोरी बुक है। They have a story book, उनके पास एक स्टोरी बुक है। अब बच्चों ऐसे ही नेक्स्ट है He has an umbrella, उसके पास एक छाता है। She has an umbrella, उसके पास एक छाता है। Radha has an umbrella, Radha के पास एक छाता है। अब बच्चों यहाँ पर एग्जाम्पल है, one example is done for you, एक एग्जाम्पल आपके लिए किया गया है। I have a story book, मेरे पास एक कहानी की किताब है। तो बच्चों इसे हम किस तरीके से लिखेंगे? तो बाकी बच्चों जो तरीके हैं वो है we have a story book, हमारे पास एक कहानी की किताब है। You have a story book, आपके पास एक कहानी की किताब है। They have a story book, उनके पास एक स्टोरी बुक है। He has an umbrella, उसके पास एक छाता है। She has an umbrella, उसके पास एक छाता है। Radha has an umbrella, Radha के पास एक अम्ब्रेला है। अब बच्चों नेक्स्ट है convert has have into had in the sentences. बच्चों यहाँ पर सेंटेंस में हैज have दिया गया है, इसे आप किसमें कन्वर्ट करेंगे? हैड में। That you have written in question three, जो कि अभी आपने क्वेश्चन थ्री में लिखे थे। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर है I have a story book, तो इसका बच्चों क्या आपको कन्वर्ट करना है? हैव को आप बच्चों रिप्लेस करेंगे हैड से। I had a story book, मेरे पास एक कहानी की किताब थी। तो बच्चों ऐसे ही लिखेंगे। We had a story book, हमारे पास एक स्टोरी बुक थी। You had a story book, तुम्हारे पास एक स्टोरी बुक थी। They had a story book, उनके पास एक स्टोरी बुक थी। He had an umbrella, उसके पास एक छाता था। She had an umbrella, उसके पास एक छाता था। Radha had an umbrella, Radha के पास एक छाता था। बच्चों यहाँ पर ये थ्री लाइन्स एक्स्ट्रा हैं, तो बच्चों आप इन्हें इस तरीके से भी लिख सकते हैं। यहाँ पर Radha had a story book, Radha के पास एक कहानी की किताब थी। She had a story book, उसके पास एक कहानी की किताब थी। They had an umbrella, उनके पास एक अम्ब्रेला था। लाइफ स्किल, सेव इलेक्ट्रिसिटी, बिजली बचाओ। सेव इलेक्ट्रिसिटी it means बिजली बचाओ। सेव मनी, पैसा बचाओ। सेव आवर अर्थ, और हमारी पृथ्वी को बचाओ। अब बच्चों नेक्स्ट है we can do the following to save electricity. हम बिजली बचाने के लिए कुछ कर सकते हैं, जैसे कि टर्न ऑफ अननेसेसरी लाइट, जो बच्चों अनावश्यक अनावश्यक लाइट्स हैं उन्हें बंद करें। यूज नेचुरल लाइट, और जो बच्चों आप देख सकते हैं नेचुरल लाइट का यूज़ करें, जो प्राकृतिक लाइट, प्राकृतिक लाइट का मतलब है कि सनलाइट का यूज़ करें। Unplug electrical devices when not in use, जब बिजली का कोई यूज़ ना हो तो उन्हें अनप्लग कर दें, it means of कर दें। Switch off the tube lights and fans when leaving the room, जब रूम से बाहर जा रहे हों तो जो स्विच हैं ट्यूबलाइट्स के उन्हें ऑफ कर दें। थिंक एक्ट सेव, तो बच्चों पहले सोचो फिर आप उसे अप्लाई करो और फिर बचाओ, it means बिजली बचाओ। अब है बच्चों activity time, tick the picture that needs electricity to work. बच्चों यहाँ पर उन पिक्चर्स पर आपको राइट मार्क करना है जिनमें कार्य करने के लिए बिजली की ज़रूरत होती है। तो बच्चों यहाँ पर फर्स्ट देख सकते हैं ये है टॉर्च, तो इसे चार्ज करने के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होती है, राइट मार्क करेंगे। बच्चों यहाँ पर क्या है, ये टीवी है, टेलीविज़न के लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है, इलेक्ट्रिसिटी की, तो राइट मार्क करेंगे। नेक्स्ट है बच्चों आयरन प्रेस, प्रेस करने के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होती है, तो बच्चों यहाँ पर राइट मार्क करेंगे। नेक्स्ट है बच्चों कैंडल, तो कैंडल के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी की नीड नहीं होती है। नेक्स्ट है बच्चों वॉशिंग मशीन, तो वॉशिंग मशीन में हमें क्लॉथ वॉश करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की नीड होती है, राइट मार्क करेंगे। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर प्लांट को उगाने के लिए, उसे बड़ा करने के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी की नीड नहीं होती। ऐसे ही बच्चों खेलने के लिए भी हमें इलेक्ट्रिसिटी की नीड नहीं होती, तो यहाँ पर क्रॉस मार्क करेंगे। संस्कार शाला, success is not an activity. Success जो है वो एक एक्टिविटी नहीं है, क्रियाकलाप नहीं है, बट अ प्रोसेस, बल्कि क्या है, एक प्रक्रिया है। फूड एंड ड्रिंक में आज आप क्या लेंगे? हैव हॉट हल्दी मिल्क। बच्चों आप गर्म दूध लेंगे हल्दी वाला। एक्टिविटी में प्रिपेयर एनी टू और थ्री पेपर टॉयज फ्रॉम न्यूज़पेपर और ओल्ड कैलेंडर। बच्चों आप पुराने अखबार या फिर कैलेंडर से दो फिर तीन पेपर टॉय बनाएंगे। गेम में आज आप क्या करेंगे? प्ले पकड़म पकड़ाई विद फ्रेंड्स एंड सिबलिंग्स। अपने बहन भाई अपने दोस्तों के साथ पकड़म पकड़ाई का खेल खेलेंगे। Daily routine, include the following habits in your daily routine. बच्चों दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे, शामिल करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स का अभिवादन करके दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली। रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet. और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस। अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently. और अपने हाथों को लगातार धोएं। Complete your homework on time. और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.